तीसगर में युवा कॉंग्रेस पोस्ट कार्ट अभ्यान शुरू करने जा रही है इस अभ्यान के तहट आम लोगों से पोस्ट कार्ट लिखा कर पीम नरेंद्र मोदी को भेजे जाएंगे उनसे अदानी मसले पर जवाब मांगा जाएगा साथी जेपीसी जाच की मांग की जाएगी युवा कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आकाश शर्मा ने कहा कि राहूल गांधी ने जब इनी सवालों को केंद्र सलकार से पूछा तो उनकी संसस सदस्यता रद्द कर दी गई अब प्रदेश और देश के लाखों युवा य ब्रदान मंत्री के नाम से पोस्ट कार्ड है जवाब दो मोदी जी ये लिखा गया है और एक पत्र भी लिखा गया है जो पोस्ट कारड साफ़त और पर दिखा देश सकता है यूद कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष शकास सर्मा हमारे साथ है उन्हीं से जानते कि ये प सवाल करेगी नरेम मोदी जी से कि वो तीन सवाल जो राहूल गांदी जी पूछ रहे हैं सलसाम में देश का हर एक व्यक्ति पूछ रहा है कि कि गौता मदानी ने भरती अंदर पाडू कितना अधिकार रूप से पैसा दिया है कैसे जब जब रहाम मंद्री विदेश दोरे में जाते थे उसके बाद गौता मदानी को आर्थिक रूप से मदद की टेंटर मिल जाता था कैसे गौता मदानी 6-8 वर्डसों में 60 नंबर से दूसरे नंबर में आ जाता है वह तमाम सवाल है जो सरा रहूल जी को पूछने नहीं देगी अब सवाल जनता पूछेगी माद्धा जनता को इतने लाग जनता को नरेमोधी डिस्कॉलिफाइट करते हैं बहुत सारे सवाल आप लोग पूछ रहे हैं आपके नेता रहूल जी भी पूछ रहे हैं जवाब मिलनी पा रहा है क्या उम्मीद आपके भियान से जवाब मिल पाएगा क्योंकि हाल की दिने में जा सवाल पूछते तो रहूल गांदी जैसे कॉलिफाइट साथ को डिस्कॉलिफाइट करते हैं उनके प्रवक्ता बोलता है कि कॉंग्रेस पार्टी सवाल कर रही है इसलिए हम आप आम जनता की बीच जा रहे हैं सवाल आम जनता करेगी अब आम ज क्योंकि है